Outstanding rent या एक्सपेंस। सर हालांकि इसका तो पता है आपको, बताओ आउटस्टैंडिंग का क्या करते हैं, दो जगह एंट्री जाती है। आउटस्टैंडिंग एडजस्टमेंट में हो तो कितनी जगह एंट्री जाएगी, कहां कहां दो जगह जाएगी, पी एंड एल के डेबिट साइड में और एक लाइबिलिटी में। लेकिन जब वो एडजस्टमेंट बाहर ट्रायल बैलेंस के कहेगा तभी तो आपको पता लगेगा। कई बार एग्जामिनर क्या करता है कि आपको बताएगा नहीं कि आउटस्टैंडिंग, आप खुद पता लगा लो। जैसे सर मैंने रेंट का एग्जांपल लिया, कुछ भी हो सकता है, वेजेस सैलरी कुछ भी हो सकता है। ये हमारे पास ट्रायल बैलेंस है और अगर मैं आपसे पूछूं ना कि इस ट्रायल बैलेंस के अंदर जैसे कि रेंट दे रखा है पांच हजार और नीचे मैं दे दूं एडजस्टमेंट में आउटस्टैंडिंग रेंट चार हजार, तो इसका एडजस्टमेंट आप बड़े इजीली से कर सकते हो। ये तो चला जाएगा पी एंड एल के डेबिट साइड और ये उसी पी एंड एल के डेबिट साइड क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, और यही अमाउंट कहाँ चला जाएगा बैलेंस शीट के, ये तो पता है। लेकिन अगर मैं एडजस्टमेंट में ना दूं और फिर भी मैं बोलूं कि भैया इसमें एडजस्टमेंट है तो करके दिखाइए, तो अभी तो इसमें एडजस्टमेंट है नहीं। एडजस्टमेंट कब बन जाएगा, एग्जामिनर एक लाइन ऐड कर देगा इसके अंदर। मान लेते हैं मैं अमाउंट चेंज कर रहा हूं, मैं अमाउंट चेंज कर रहा हूं यहां, या बाईस कर देते हैं, ब्रैकेट में लिख दिया इलेवन मंथ, एडजस्टमेंट मैंने बाहर नहीं दिया, कहां लिख दिया मैंने, जैसे ही मैंने ब्रैकेट में लिखा इसका मतलब क्या होता है समझना, क्या बताना चाह रहा है। बोल रहा है भैया ये जो रेंट है ना आपका ग्यारह महीने का रेंट है सिर्फ, जबकि आपको अच्छे से पता है हमारा पी एंड एल और बैलेंस शीट कितने महीने का बनता है, बारह महीने का, एक साल बोल लो या फिर बारह महीने बोल लो, और रेंट जो है वो ग्यारह महीने का, इसका मतलब एक महीने का रेंट अभी हमने पेमेंट, तो आपको यहां पे एक महीने का रेंट निकालना पड़ेगा। कैसे निकालोगे सर रेंट एक महीने का? निकालने का तरीका है जो आपका रेंट दे रखा है डिवाइड करो कितने से सर, डिवाइड करो आप ग्यारह से, तो ये कि अगर आपको ये बाईस हजार रुपए, बड़ी सीधी सी बात है, आपने इक्वेशन सीखा हुआ है, बच्चों वाली चीज है ये, अगर बाईस हजार रुपए आपका ग्यारह महीने का और ग्यारह से डिवाइड कर दे तो कितने महीने का आएगा? एक महीने का। और आपका आउटस्टैंडिंग कितने महीने का है ये आपको पता करना है। आउटस्टैंडिंग भी कितने महीने का है? तो सर यहाँ पे क्या आउटस्टैंडिंग रेंट होगा या नहीं होगा? क्या एडजस्टमेंट में बोला है आपको? नहीं बोला। ये कहाँ बोला हुआ है? ट्रायल बैलेंस के अंदर ही। तो ये भी किसका पार्ट माना जाएगा? एक हिडन एडजस्टमेंट बोल लो या फिर एडजस्टमेंट का पार्ट माना जाएगा। ऐसे सिचुएशन में भी दो जगह एंट्री चली जाएगी हमारी। ऐसे सिचुएशन में दो जगह एंट्री जाएगी, एक प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड क्या होगा, एड इन एक्सपेंस, और एक एंट्री चला जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड, बैलेंस शीट के sir liability side. Sir amount मेरे वाले एग्जाम्पल को लेके चलते हैं तो एक महीने का आउटस्टैंडिंग पता है कितना निकलता है, दो हज़ार, तो इधर चला जाएगा दो हज़ार और लाइबिलिटी में भी कितना आ जाएगा। अगर आप मैं पी एंड एल का स्ट्रक्चर बना दूँ तो पी एंड एल पता है कैसे बनाओगे? सबसे पहले तो आप लिख लोगे यहाँ पे रेंट, और आपने लिख लिया कितने, इसमें प्लस कर दोगे आउटस्टैंडिंग कितने, और पीएल के अंदर तो कितने आ गए चौबीस, ये पी एंड एल में, और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में चला जाएगा दो हज़ार। समझ में आ रहा है आपको? तो ये एडजस्टमेंट भी कैसा एडजस्टमेंट था सर, जहाँ पे आपको हिडन एडजस्टमेंट था, अंदर गिवन था, मतलब बैलेंस शीट मतलब अलग से ट्रायल बैलेंस के बाहर तो नहीं कह रहा, लेकिन बैलेंस ट्रायल बैलेंस के अंदर ही है, फिर भी ये एडजस्टमेंट का पार्ट माना जाएगा। ठीक है, कितने एडजस्टमेंट हो गए सर? ये कौन सा है? सत्रह। यहां तक किसी को डाउट है तो बताइए।